जब से जियो ने टेलीकॉम इंडिस्ट्री में इंट्री की है सबसे ज़्यादा बवाल जो मचा है वो है डेटा स्पीड और प्राइस पर यह तीन सेग्मेंट ते जिनों सबसे ज़्यादा बर्बादी हुई और काफी ज़्यादा अप एंडाउन देखने को मिला जियो के आन जा रहे है एटल के प्लान के बाई अपने दो प्लान 349 और फाइफ नाइन दोनों प्लान के जो डेटा लिमिट थी उसे बढ़ा दिया जहां 349 में आपको अभी तक मिलता था 1.5GB तो अब एटल उसे बढ़ा कर दिया दो जी भी अठाइस दिनों के लिए और फाइफ पॉ 249 और फाइफ एटल और काफी अची बात है कि एटल कुछ तो ट्राइब कर रहा है एक अलग तरीके से प्लान अपने चेंज कर रहा है और सारी सारी कंपनी से लग लगने के लिए लेकिन कुछ दम नहीं है फिलाल अगर आप पहले से ये यूजर है और कंटिन यूज कर रह है लेकिन जो में फर्क है कि 309 रुपय में आपको यहां एक दीवी मिलेगा उन्चास दिन के लिए और आपको मिलेगा दो जीवी 28 दिन के लिए अगर आपको डेटा यूजज ज्यादा है तो आप एटल के पर सुच कर सकते हैं लेकिन यहां वाइस अभी कई स्टेट में न और पसंद आई हो अगर तो यार ठोको लाइक सब्सक्राइब करो चैनल को